Hello everyone, welcome back my YouTube channel. आज मैं आपके साथ ये बॉर्डर का डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ। ये बॉर्डर बनाना बहुत ही आसान है और मेरे एक व्यूवर्स हैं जिन्होंने पूछा था कि ये बॉर्डर मैंने किस तरह से बनाया है। यहाँ ऊपर में आप पिक देख रहे होंगे, इस पर मैंने बॉर्डर जो बना रखा है उस बॉर्डर की फरमाइश आई थी कि उसको आपने कैसे बनाया है। तो आज मैं आपको ये बॉर्डर बनाकर दिखाऊंगी कि इसको कैसे बनाया गया है। ये बॉर्डर बनता तो एक सीधे और एक उल्टे फंदे का है, लेकिन ये बॉर्डर जो होता है एकदम स्ट्रेट रहता है, सीधा रहता है। नॉर्मली जब हम बॉर्डर बनाते हैं एक सीधे और एक उल्टे फंदे का, ये देखिए इस तरह से, तो वो इस तरह से बनता है, स्ट्रेचेबल होता है और ऐसे होता है, ठीक है ना। जैसे हम बॉर्डर बनाते हैं एक सीधे और एक उल्टे फंदे का, और रॉन्ग साइड से सीधे फंदे के ऊपर सीधा और उल्टे फंदे के ऊपर हम उल्टा फंदा बनाते हैं। और लेकिन इस तरह से जो बॉर्डर होता है वो हम जनरली जेंट्स के प्रोजेक्ट के लिए यूज़ करते हैं या फिर हम बच्चों के लिए कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं तो उस पर डालते हैं। तो लेडीज़ के किसी भी प्रोजेक्ट के लिए हम इस तरह से जो बॉर्डर होता है वो नहीं अप्लाई कर पाते हैं, क्योंकि इस तरह से बॉर्डर जब बनाते हैं तो वो स्ट्रेचेबल रहता है। लेकिन जब हम कोई कार्डिगन या जैकेट वगैरह बनाते हैं तो उसके ऊपर जब हम कोई डिज़ाइन अप्लाई करते हैं तो वो डिज़ाइन हमारा खुला खुला सा बन जाता है ऊपर, और जो हमारा नीचे बॉर्डर होता है इस तरह से वो सिकुड़ा सा रहता है, है ना। तो इसलिए हम अगर लेडीज़ के लिए बना रहे हैं बॉर्डर तो आप इस तरह से बॉर्डर को बना सकते हैं। ये देखिए, ये बॉर्डर हमारा एकदम सीधा रहता है, ये सिकुड़ता नहीं है, और ये बॉर्डर जो होता है ये हमारा इस तरह से स्ट्रेचेबल बनता है। तो ये बॉर्डर बनाने के लिए आपको जो फंदे चाहिए होंगे वो दो के मल्टीपल आप फंदे ले लीजिएगा, यानी कि अगर आप और नंबर के फंदे ले लेंगे जो फंदे दो से डिवाइड नहीं होते हैं, जैसे पंद्रह, सत्रह, पच्चीस, इकतीस, ठीक है ना, इस तरह से जो फंदे होंगे उस तरह से ले लीजिएगा तो ये बॉर्डर अच्छे से बन जाएगा। दो सिलाइयों का Border Design है और दो सिलाइयाँ आपने रिपीट करते हुए जानी है। तो ये देखिए नीचे से आप इस तरह से इसको स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो है डिज़ाइनर फंदे डाले हैं, ये देखिए ऐसे एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई रॉन्ग साइड से इसकी उल्टी बनाई है। उसके बाद मैंने ये वाला जो डिज़ाइन है ये शुरू किया है और रॉन्ग साइड से हमारा ये बॉर्डर जो डिज़ाइन है इस तरह से आता है। ये देखिए, चलिए अभी बनाते हैं इसकी पहली सिलाई जो हमारी सीधी साइड से बनेगी, इसको कैसे करेंगे ये देखिएगा। ये पहला फंदा हमारा एज स्टिच है, इसको हम ऐसे ही उतार लेंगे। अभी धागा अपनी ओर करेंगे। ये देखिए ये उल्टा फंदा है, इसको हमने उल्टा फंदा बनाना है। धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा, बस ऐसे ही हमने रिपीट करते हुए जाना है जैसे हम बॉर्डर बनाते हैं। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बनाते हुए जाएंगे। सीधी साइड से हमने ये सिलाई जो है अपनी ऐसे ही पूरी करनी है। एक फंदा सीधा बनाएंगे और एक फंदा उल्टा बनाते हुए जाएंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई कंप्लीट कर ली है। सीधी साइड से एक सीधा फंदा और एक उल्टा फंदा बनाते हुए। अभी आ जाइए रॉन्ग साइड। रॉन्ग साइड से हमने सिलाई जो है उल्टी उल्टी बनानी है। रॉन्ग साइड से पहला फंदा ऐसे उतारेंगे और पूरी सिलाई को हमने उल्टा बनाकर कंप्लीट करना है। अब ये देखिए रॉन्ग साइड से इसकी सिलाई उल्टी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अभी ये देखिए इस तरह से आया है। बस यही जो दो सिलाइयाँ हैं ऐसे ही आपने रिपीट करते हुए जानी है। सीधी साइड से एक फंदा सीधा और एक उल्टा फंदा बनाते हुए जाएंगे और रॉन्ग साइड से हमने इसको पूरा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट करना है। तो आपका इस तरह से जो बॉर्डर का डिज़ाइन है बनेगा। इसको आप लेडीज़ कार्डिगन पर डाल सकते हैं, जैकेट, sweater जो भी बनाएं आप उस पर अप्लाई करें। और ये स्ट्रेचेबल नहीं बनता है, एकदम स्ट्रेट रहता है, सीधा रहता है। तो आप भी इसको बनाकर एक बार ज़रूर देखिएगा। आज का Border Design अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.